इफिसियों की पत्री दूसरा अध्याय में एक से तीन तक दोबारा देखेंगे, मनन करेंगे। इफिसियों की पत्री दूसरा अध्याय एक से तीन तक।
उसने तुम्हें भी जिलाया,
तुम्हें भी जिलाया, कलीसिया वालों के लिए बोल रहे हैं, इफिसी कलीसिया वालों के लिए, जो जो प्रभु में नया जन्म पाए हैं, उद्धार पाए हैं, नई सृष्टि बन गए, उनके लिए बोल रहे हैं। तुम्हें जिलाया मतलब आपके अंदर नया जीवन आ गया, ये समझ लीजिए। आप पुराना व्यक्ति नहीं है, आपको जिंदा कर दिए मरे हुए से, मरो अवस्था से जिंदा हो गए। आगे बढ़िए, जिलाया। हम्म। जो हम्म,
जो अपने अपराधों और पापों के कारण मरे हुए थे,
अपराध और पापों के कारण मरे हुए थे, मृत्यु बाहर नहीं दिखता था, लेकिन अंदर इंसान के दिल में मृत्यु काम करता है। उनके शब्दों में मृत्यु, उनके सोच विचार में मृत्यु, उनके काम में, कामकाज में मृत्यु, अपने लिए भी दूसरे के लिए भी मृत्यु कारक कामों को इंसान करते रहते थे, पापों में अपराधों में मरे पड़े थे। लेकिन परमेश्वर हमारे अंदर जीवन दिया, नया जीवन दिया। मरा हुआ था, पापों में अपराधों के कारण मरे हुए थे, अंदर आत्मा में मरे पड़े, बड़े बड़े पाप भी करने से भी जरा से भी महसूस नहीं होते थे। बिंदास उसको खुशी खुशी से सबके साथ मिलकर उस कचरा में पड़े रहते थे, सोरों के समान। हम लोग हमारा अंदर परमेश्वर एक नया महसूस दिलाया, नया जीवन को दिया। यीशु मसीह का जीवन हमारा अंदर आया, उस जीवन से हम जी रहे हैं। आगे बढ़ना।
जिसमें तुम पहले इस संसार की रीति पर और आकाश के अधिकार के हाकिम अर्थात उस आत्मा के अनुसार चलते थे,
हम्म हम्म उस आत्मा के अनुसार चलते थे। हम्म
जो अब भी आज्ञा न मानने वालों में कार्य करता है।
आज्ञा न मानने वाले लोग हैं। संसार में जितने भी लोग हैं यीशु मसीह को नहीं मानते हैं, इस सुसमाचार पर विश्वास नहीं करते हैं। परमेश्वर का मेन आज्ञा यही है। परमेश्वर अपना एकलौता बेटा को भेजा है यीशु मसीह को, और कहता है उसको विश्वास करो, यही मेरा बड़ी आज्ञा है। बाकी सब बात में आता है, उसको विश्वास करके उसके द्वारा अनंत जीवन को पाना है। आज्ञा न मानने वाले लोग हैं, वो लोगों में कार्य कर रहा है, एक आत्मा कार्य कर रहा है। जैसे लोग ऊपर वाला कहते हैं, लेकिन हमने कहा ऊपर वाला नहीं है, बीच वाला है। लोगों को भरमा कर मैं ही ईश्वर हूँ करके अपना अलग अलग रूप ले लेता है। है कि नहीं? लोग बोले भगवान अलग अलग रूप लेगा, ऐसा नहीं होता है।
अलग अलग रूप नहीं लिया। परमेश्वर एक ही बार प्रकट हुआ यीशु मसीह के द्वारा। लेकिन लोग ऊपर वाला कहते हैं अलग अलग रूप में लोगों को भरमाते रहा, अलग अलग धर्मों को लोगों के मन में घुसाते गया। धर्मों से उद्धार नहीं होता है, यीशु मसीह से उद्धार होता है। तो लिख रहे हैं, हम अंधकार की हाकिम के वश में थे और हम अंधेरा का ताकत में थे। अभी भी आज्ञा न मानने वाले में उस आत्मा कार्य कर रहा है। संसार के रीति पर चलते हैं, सब लोग कर रहे हैं, इसलिए हम भी करेंगे। संसार की रीति पर हम थे पहले, अभी नहीं है, अभी नहीं है, अभी शैतान के वश में हम नहीं हैं। इसके बारे में पिछले हफ्ते में हमने प्रचार किए हैं, कल यूट्यूब में आप सुन सकते हो। तो हम अंधकार के वश में नहीं हैं, प्रिय पुत्र के राज्य में आ गए हैं, ज्योति के संतान बन गए हैं। ज्योति के कार्य हमारे जीवन में होगी, छुपाने वाला काम नहीं रहेगा, खुल्लम खुल्ला रह सकते हो। आपके जीवन को कोई चेक करने से कोई फाय-, कोई प्रॉ-, प्रॉब्लम नहीं होगी। इस ढंग से प्रभु आपको ज्योति में लाए हैं। प्रेम में चलना, ज्योति में चलेंगे, वफादारी में चलेंगे, विश्वास योग्यता में चलेंगे, ज्योति में चलेंगे। ज्योति का राज्य प्रेम का राज्य है, ज्योति का राज्य ईमानदारी का राज्य है। इसमें हम आ गए हैं, जीवन पा लिए हैं, आंख खुल गए हैं, सब दिखाई दे रहे हैं। कोई भी इंसान को हम चेक करना नहीं चाहते, लेकिन उनके शब्दों से, उनके दो बातों से हमारा दिल में पवित्र आत्मा बता देंगे, इस आदमी से बच के रहना, ये आदमी से आपको गाठा होगी, आपके परेशान करेंगे। आपके अंदर पवित्र आत्मा बोलेगा जिसको कैसे व्यवहार करना चाहिए, आपके ज्ञान मिलेगा। यही इस राज्य में आने वालों के अंदर परमेश्वर कार्य करते हैं, नया जीवन देते हैं, आंखों को खोलते हैं, ज्ञान सिखाते हैं, नए सिरे से चलने के लिए मदद करते हैं। अभी तो हम पहले जैसे नहीं हैं, समझ लेना, बार बार इस बातों को याद करना। इसलिए हम गाना में गाते हैं, तेरे साथ मैं क्रूसित हो गया, अभी मैं नहीं मसीह मुझ में जीवित है। ऐसे ऐसे गाना को गाते रहो, वचन मन मनन करते रहो। मैं अंधकार के वश में नहीं हूँ, मेरे ऊपर बीमारी का ताकत नहीं है, मेरे ऊपर दुष्ट आत्मा का प्रभाव नहीं होगी, कोई भी जादू टोना नहीं चलेगा, कोई भी श्राप के सामर्थ्य मेरे जीवन में, मेरे परिवार में कार्य नहीं करेगा। इस ढंग से सोचेंगे, हाँ सोचेंगे ना। हाँ, यही तो सोचने के लिए ट्रेनिंग मिल रहा है यहाँ पर। हम यहाँ पर यही ट्रेनिंग दे रहे हैं, आप कैसे दुनिया के शैतान से बच सकते हैं। मुझे भी इसी से बचना पड़ता, मेरे लिए भी यही हथियार है, आपके लिए भी यही हथियार दे रहा हूँ। आपको इस ढंग से सोचना चाहिए, मैं नया मनुष्य हो गया हूँ, मेरे अंदर पुराना बातें बीत गई, देखो सब नया हो गया है। इस ढंग से आपको समझना चाहिए। तीसरा वचन, इनमें
इनमें हम भी
हम भी
हम भी सबके सब
सबके सब कितने लोग यहाँ पर बैठे हैं, पंद्रह हो, बीस हो, पच्चीस हो, पचास हो, सौ भी हो, पाँच हजार भी हो, कितने भी होने से भी प्रचार वही है, वचन वही है, सबके सब एक भी नहीं बोल सकते पास्टर जी मैं कोई पाप नहीं किए, ऐसा नहीं बोल सकते। बोल रहे तो आपके अभी भी आंख बंद है, अभी भी आपको नया जीवन का आरंभ नहीं हुए हैं। सबके सब इसी स्थिति में थे, सबके सब मरे पड़े थे, सबके सब अंधे थे, शैतान के वश में थे। आगे हम्म।
पहले अपने शरीर की लालसाओं में दिन बिताते थे।
शरीर के लालसाओं में दिन बिताते थे और
और शरीर और मन की इच्छाएं पूरी करते थे।
जैसा मनमानी से चलते थे, शरीर जो चाहता है, जानवर जैसे। जानवर क्या करेगा, रोड पर जाएगा, सब्जी दुकान में बनाना <laughs> ये है, किसी को पूछेगा नहीं, गाय लेके खाते रहेंगे, दुकान वाला डंडा से उसको मारता है, फिर पूजा भी करते लोग, क्या करेंगे। तो जानवर है, उसको इतना ही बुद्धि दिए हैं परमेश्वर, उसके लिए बुद्धि इतना ही है, खा लेना और टॉयलेट कर लेना, बस रिप्रोडक्शन करना, दूसरा कोई पर्पस ही नहीं है। शरीर से चलने वाले ऐसे एक जानवर जैसे चलते हैं, जो भी चाहे जो भी देखने का देख लेंगे, जो भी सुनने का सुनेंगे, जो भी खाने का खाएंगे, सोचेगा नहीं। शरीर, शरीर के अंदर शैतान कार्य करता है। छोटे बच्चे के अंदर भी देखो कैसे भी शैतान कार्य करता है। अब सोचेंगे अरे मेरा छोटा बच्चा तो एंजल है, क्या है एंजल, लेकिन एंजल बनने, एंजल नाम रखने से भी शैतान तो कार्य करता है। अगर हम सावधानी नहीं रहेंगे, आज्ञा न मानने वाले में कार्य करने वाला वही आकाश की हाकिम अधिकारी शैतान हमारा में भी इस बातों को याद नहीं रखेंगे, इस बातों को सोचेंगे नहीं। हम शैतान के वश में नहीं हैं, हम अंधकार की ताकत के वश में नहीं हैं। हमारा शरीर के अनुसार अभी चलेंगे नहीं, मनमानी से चलेंगे नहीं। दूसरे लोग जैसे पहले चलते थे, पहले थे, पहले कैसे थे, मैंने बोला ना क्या क्या है पहले बोलो।
क्रोध।
शरीर के अनुसार, दुनिया के अनुसार, अपना मर्जी के अनुसार, सबके जैसे, हाँ, आज्ञा न मानने वाले थे, हाँ, परमेश्वर को नहीं जानते थे, परमेश्वर को नहीं चाहते थे, प्रभु के बातों को मानते नहीं थे, अंधेरे में थे, दुष्ट के वश में थे। कितनी चीज़ बोला, लिखे रखना डायरी में, ये सब थे हम, ये सब थे, अभी हम ज्योति के संतान हैं, प्रभु के आत्मा के अंदर है, यीशु के अंदर हूँ, नया सृष्टि हूँ, नया व्यक्ति हूँ। अभी मेरे ऊपर परमेश्वर का अनुग्रह मिलता है। जो भी व्यक्ति नया सृष्टि बन गए हैं, यीशु मसीह में रहते हैं, आपके लिए एक अच्छा संदेश है, आपके लिए परमेश्वर का अनुग्रह है, परमेश्वर का अनुग्रह है। यहाँ लिख रहे हैं, पढ़ना तीन का द्वार पढ़ना, इच्छाएं पूरी करते थे। हम्म। तीसरा वचन, हम्म।
और अन्य लोगों के समान स्वभाव स्वभाव ही से क्रोध की संतान थे।
अन्य लोगों के समान, हम्म। हम्म। स्वभाव देखो, स्वभाव ही अपना स्वभाव, स्वभाव मतलब कुछ कार्य करे भी नहीं, उनके स्वभाव से ही, उनके अंदर का स्वभाव है, उनके अंदर गलत काम करवाता है और क्रोध की संतान होते। दुनिया में कितने भी लोग हैं, सबके लिए बाइबल बताती है, कितने भी महान लोग होंगे, अच्छे लोग होंगे, लोग बोलते हैं अरे ये बड़ा आदमी है, हीरो है, फिल्म स्टार है, बड़ा शूरवीर है, कप्तान है, बड़ा पढ़ा लिखा आदमी है, पीएचडी है, लंदन वाला पीएचडी, ट्रिपल पीएचडी है। अगर उनके अंदर ये चीज़ नहीं है, उद्धार नहीं है, नया जीवन नहीं है, पापों से मन नहीं फिराया, यीशु मसीह के लहू पर भरोसा नहीं किया, यीशु के पवित्र लहू से पापों को धोया नहीं, उद्धार पाया नहीं, अन्य लोगों सब लोग सभी ने पाप किया, प्रभु के महिमा से रहित हो गए, सब क्रोध की संतान। आप बोलेंगे परमेश्वर सबको प्रेम कर रहा है, प्रेम तो कर रहा है, लेकिन क्रोध क्यों आ रहा है? क्रोध का लिए भी कारण है। यीशु जी समझाते हैं, भाई बिना मतलब से क्रोध नहीं कर रहे हैं, क्रोध के लिए कारण है, एक ही कारण है, क्रोध आने के लिए एक ही कारण है। आपने किया वो पाप मेन कारण नहीं है, आपने प्रेम को इनकार किया वही बड़ा कारण। क्या कारण है? प्रेम को इनकार किया, अनुग्रह को इनकार किया। पिता ने पुत्र को भेजा बचाने के लिए, डॉक्टर आया बचाने के लिए, और बोलते नहीं चाहिए। अमेरिका में एक केस हुआ था, एक गुनाहगार फांसी लगाने वाले थे, उसके लिए क्या किया, कुछ लोग उनके रिश्तेदार लोग, वो लोगों ने पिटीशन डाला, रा-, राष्ट्रपति होते हैं ना, प्रेसिडेंट, हमारा देश उनके देश में अलग है, प्रेसिडेंट का बहुत पावर होते हैं वहाँ पर। जैसे हमारा इधर प्राइम मिनिस्टर के पावर है, वैसे उनके देश में प्रेसिडेंट के पास पावर है। एप्लीकेशन पिटिशन चला गया और ये आदमी वो प्रेसिडेंट का नफरत करने वाला आदमी था, जिस गुनहगार फांसी लगाने वाले हैं। और प्रेसिडेंट के पास गए, प्रेसिडेंट को मालूम है ये आदमी थोड़ा बेकार आदमी है, उसको प्रेम नहीं करता, नफरत करता है। फिर भी सोचा चलो क्या करेंगे, अब फांसी क्यों लगाएँगे, जिंदा तो रहने दो, कम से कम कभी ना कभी मन तो फिर जाएगा। यही बाइबल के वचन के अनुसार उसने दया दिखाया। वहाँ से पिटिशन आया, पिटिशन का रिप्लाई आ गए, इस व्यक्ति को माफ़ी मैं दे रहा हूँ। उस आदमी को बोला माफ़ी को स्वीकार करना है। क्या करना है? माफ़ी को स्वीकार करना।
स्वीकार।
अजीब से आदमी है, एकदम पागल जैसे आदमी। देखो क्या बोलते, ये आदमी का माफ़ी मुझे नहीं चाहिए, नहीं चाहिए करके वापस भेज दिए। बाद में कोर्ट वाला भी चौंक गया, अरे ऐसे केस कभी जिंदगी में कभी हमने देखा नहीं। इवन बड़े बड़े गुनहगार लोग भी हाँ बचने के लिए ही चाहते हैं, माफ़ी चाहते हैं। इस व्यक्ति माफ़ी मिल रहा है, बोलते हैं मुझे नहीं चाहिए। फिर दोबारा पूछा गया, दोबारा उसको बुलाया गया, भाई तुम्हारे लिए लास्ट चांस है, अभी तो मैं माफ़ी मिल रहा है, प्रेसिडेंट साहब माफ़ी कर रहे हैं, तुम लोगों की नहीं, उससे माफ़ी लेंगे कि नहीं? बोलते उसके माफ़ी मुझे नहीं चाहिए। बोला फिर तुमको तो सजा पड़ेगी, फांसी लग जाएगी, कोई बात नहीं, लेकिन मैं माफ़ी नहीं लूँगा। अभी देखो मैं आपसे पूछता हूँ, उस बेवकूफ़ क्यों मरा? पापों से मरा? किस वजह से मरा?
स्वीकार।
पापों के कारण मर गया था, लेकिन मरने वाले थे, लेकिन बचने का रास्ता मिला। उस रास्ता को उसने क्या किया? इनकार किया, घमंडी से बात किया, दया को स्वीकार नहीं किया। आज हमारे में कोई भी ऐसे ना रहो। बड़ा दया आपके लिए मिल रहा है, बड़ा माफ़ी। बाइबल कहता है उद्धार बड़ा बहुमूल्य है, बहुत कीमती है। परमेश्वर का पुत्र अपने खून बहाकर बचाए, हमको बचाने के लिए लहू बहाया। गाना गाए, यीशु आया मेरे लिए लहू बहाया, तूने बहाया पवित्र लहू धोया मुझे पापों से, पाया मैंने नहीं। ऐसे ऐसे गाना देखो, पवित्र आत्मा का वचन से भरा हुआ चंगाई वाला गाना है।
आत्मा को चंगाई करेगा, शरीर को भी चंगाई करेगा। सिनेमा वाला गाएँगे, म्यूजिक के लिए केवल रहेगा, नाचने का मन लगेगा बस, है कि नहीं। इसमें एक, एक भाई मेरे को फ़ोन किया, पास्टर जी हम हमारा ग-, कोई विश्वासी लोग हैं, दुनिया का गाने के लिए नाचते हैं, हमारा गाना डालेंगे तो वो लोग नाचते नहीं हैं। मैं बोला नाचेंगे नहीं, क्योंकि उनका उसका अर्थ उनको मालूम नहीं, उसका वैल्यू मालूम नहीं। दुनिया का कचरा गाना के लिए नाच रहे हैं, नरक में ले जाने वाले हैं, मन को गंदा करने वाले हैं, मन मर्जी से लोग चल रहे हैं। वो लोग क्रोध के संतान, क्रोध की संतान स्वभाव से उन लोगों की क्रोध की बीज है। उनका गाना भी क्रोध का ही इनवाइट करने वाला गाना है। स्वभाव से वो लोग क्रोध के संतान हैं। उनके साथ जुड़ेंगे, उनके साथ उनके गाना गाएँगे, उनके जैसे रहेंगे, उनके जैसे प-, जाएँगे। स्वभाव से क्रोध की संतान। यीशु मसीह बता रहे हैं क्यों दुनिया के लिए न्याय विधि, क्यों प्रभु का क्रोध। परमेश्वर तो प्रेम ही परमेश्वर है। प्रेम किया तूने, गाना गाते हैं, तूने मेरे लिए लहू बहाया, तूने मेरे ऊपर प्रेम प्रकट किया। यूहन्ना तीन सोलह में पढ़ते हैं परमेश्वर ने जगत पर प्रेम किया, लेकिन उसके आगे का वचनों को ज़्यादातर लोग देखते नहीं हैं। प्रेम का वचन ज़रूर है, लेकिन प्रेम को इनकार करने से क्रोध है ज़रूर। क्या है? क्रोध। यूहन्ना तीन सत्रह से पढ़ना, सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस।
परमेश्वर ने अपने पुत्र को जगत में इसलिए नहीं भेजा
हम्म, इसलिए नहीं भेजा, हम्म,
कि जगत पर दंड की आज्ञा दे,
जगत पर दंड किया। देखो, दंड देने के लिए नहीं आया यीशु मसीह, आपको दंड देने के लिए इस दुनिया में नहीं आया। आया तो यीशु मेरे लिए बहाया लहू मुझे बचाने के लिए। पहले बार आया आपको बचाने के लिए, दंड देने के लिए नहीं आया। आगे बढ़ना। हम्म,
परंतु इसलिए कि
परंतु इसलिए कि
जगत उसके द्वारा उद्धार पाए।
जगत, जगत मतलब आप जगत में है कि नहीं? इस दुनिया में ही तो है अभी, मरा तो नहीं ना, हाँ, सोया तो नहीं, हाँ, जागा, जागते रहो। जब मैं प्रचार करता हूँ जागते रहो प्लीज, घर में जाके सो जाना। यहाँ लिख रहे हैं हमारे लिए बचाने के लिए आया, उसके द्वारा बचे जाए, जगत बचे, पूरा बचाना चाहते हैं, सौ टका सबको परमेश्वर बचाना चाहते हैं। मालूम है, एक आदमी को भी नष्ट नहीं होना चाहते, नरक नहीं जाना चाहते। यीशु मसीह एक व्यक्ति का बर-, लहू से कितने भी हजार करोड़ लोग भी बच सकते, इतना ताकत है। लेकिन क्या होता है, आगे बढ़ना।
पर जो उस पर विश्वास करता है
हम्म हम्म करता है
उस पर दंड की आज्ञा नहीं होती।
उस पर दंड की आज्ञा नहीं। अभी आप विश्वास करते हैं कि नहीं? यीशु मसीह को उद्धारकर्ता के रूप में प्रभु जानकर अंगीकार करके विश्वास के साथ हम बपतिस्मा लेते हैं कि नहीं? तो हमारे लिए क्या ताल्लुक है, हमारे लिए क्या लगता है, क्या वचन लगता है? यही वचन हमारे लिए लागू है। हमारे ऊपर दंड की आज्ञा यीशु मसीह खुद बोलते हैं, जो विश्वास करेगा उसके ऊपर दंड की आज्ञा नहीं है।
नहीं।
क्यों करेगा? वो प्रेम को स्वीकार कर रहा है, वहाँ से माफ़ी को स्वीकार कर रहा है। परमेश्वर की ओर से मिलने वाला उस दया को, प्रभु मुझे चाहिए, माफ़ी मुझे दीजिए, मैं ले रहा हूँ, मुझे चाहिए, मैं पापी हूँ, मेरे जीवन में पाप है, मैं पाप में मरा पड़ा हूँ, मेरे अंदर नया जीवन चाहिए, मेरे अंदर शांति नहीं है। इस ढंग से अपने बीमारी को मानने वाले, अपने पापों को मानने वाले, प्रभु पर विश्वास करके उनके अंदर से वो जीवन को पा लेते हैं, उनके ऊपर दंड की आज्ञा नहीं है। आगे,
परंतु जो उस पर विश्वास नहीं करता,
परंतु जो उस, अभी देखो यही बात आ रही है, क्यों क्रोध क्यों आ रहा है? जो विश्वास नहीं कर रहे वो क्या कर रहे हैं आगे? हम्म,
वह दोषी ठहर चुका।
उसका तो अभी नया कुछ जजमेंट नहीं, जजमेंट पहले से है, पहले से जजमेंट है। वो मैंने बोला ना, कोर्ट वापस बैठा, लोगों ने बोला अभी क्या करेंगे, इसका पहले से ही फांसी का जजमेंट है, अभी ये आदमी स्वीकार नहीं कर रहे हैं, तो इसलिए पहला वाला जजमेंट ही वापस लागू। यही चीज़ है, पहले से है, पहले से है, दोषी ठहर चुका, कोई एक पर्टिकुलर एक पाप नहीं है, ये किया इसलिए नरक जा रहे, ये किया ऐसा नहीं है, मेन पाप है। विश्वास नहीं किया, स्वीकार नहीं किया, प्रेम को इनकार किया, इसलिए दंड की आज्ञा उस पर आ रहा है। प्रेम की बात हो रही है सोलह वचन में, लेकिन आगे जाकर के ये बता रहे, आगे बढ़ना,
इसलिए कि उसने
इसलिए कि उसने
परमेश्वर के इकलौते पुत्र के नाम पर विश्वास नहीं किया।
वापस बोल रहे हैं, एकलौता पुत्र परमेश्वर ने एक ही बार भेजा, बार बार नहीं भेजे। एकलौता पुत्र का भी अर्थ समझ लेना, परमेश्वर एक ही बार इस दुनिया में मनुष्य के शरीर में आया है, बार बार नहीं आया। मनुष्य लोगों को भेजा था जरूर, यशायाह, यिर्मयाह, कितने नबी लोगों को, इब्राहिम, कितने प्रभु संतान लोग, दा, दाऊद, सुलेमान, कितने सारे लोगों को द्वारा अपने जनता का अगुवाई किया, लेकिन आखिर में यीशु मसीह के द्वारा ही एकलौता बेटा बोलते हैं, इसलिए यीशु मसीह के द्वारा अपना आप को प्रकट कराया। परमेश्वर के एकमात्र सॉल्यूशन है, मार्ग सत्य जीवन मैं हूँ, मेरे बगैर कोई पिता के पास नहीं पहुँच सकता है, मैं ही जीवन के रोटी, मैं अनंत जीवन दे सकता हूँ। उस पर विश्वास नहीं करेगा, अनंत जीवन को नहीं पाएगा, अनंत मृत्यु को पाएगा। यही प्रॉब्लम है। आगे, क्योंकि हम्म, अभी कौन सा वचन में?
और
हाँ, उन्नीस। हाँ,
और दंड की आज्ञा का कारण यह है कि
समझ लेना, कारण यह है कि हम्म,
ज्योति जगत में आई है।
ज्योति जगत में आई आ गया। दो हजार वर्षों से ज्योति जगत में है, सुसमाचार जगत में है, कलीसिया जगत में है। अभी कलीसिया उठा लिया नहीं गया। प्रभु के विश्वासी जनता है, सेवक लोग है, ज्योति जगत में है। आगे
और मनुष्यों ने अंधकार को ज्योति से अधिक प्रिय जाना,
हम्म, कौन सा अच्छा लगता है लोगों को? पवित्रता अच्छा लगता है, पाप अच्छा लगता है? हाँ, लोगों को, आपका बात नहीं कर रहा हूँ, लोगों के लिए पाप अच्छा लगता है, पवित्रता बेवकूफ़ी लगता है, बेवकूफ़ लगते थे, अरे तुम लोग ऐसे करना चाहिए, उनको पागलपन लगता है। दुनिया की नियम अलग है, वो लोगों के लिए वो प्रिय जानते हैं, उनको अंधकार अच्छा लगता है, शैतान अच्छा लगता है, उनको सताने वाले, उनके परेशान में डालने वाले, नरक लेके जाने वाले, वही नेता अच्छा लगता है। ये नेता भी झूठ बोलते, हमको भी झूठ बोलने अनुमति करता है, वो भी व्यभिचार करता है, भाई हमको भी व्यभिचार करने के लिए सिखाता है, मजा लेते हैं हम लोग। इस ढंग से शैतान लोगों को भरमाते हैं, है कि नहीं? वो ज्योति से अंधकार को जानते हैं। और आगे,
क्योंकि उनके काम बुरे थे।
काम बुरे थे, स्वभाव बुरे थे, चाहत भी बुरे थे, काम भी बुरे थे। स्वभाव देखो, स्वभाव से विचार, विचार से काम। पहले स्वभाव से ही प्रॉब्लम है। कितने भी अच्छे आदमी हैं, स्वभाव में ही प्रॉब्लम है हमारा। आदम अंदर है, उस आदम को हटाकर मसीह को लाएँगे, नया जीवन पाएँगे। यही कलीसिया का काम है। आपके अंदर मसीह को प्रकट कराना है। माँ के गर्भ से चुन लिया, हाँ, बुलाया मुझे, क्या किया? सुनाने को शुभ संदेश, यीशु को प्रकट किया। यीशु को प्रकट करना, आपके अंदर यीशु मसीह को प्रकट करना। वही मेरे अंदर प्रकटीकरण हुआ, मैंने जन्म जन्म नया जन्म पाया, पुराना जन्म तो पाया सिक्सटी थ्री इयर्स पहले, <laughs> है कि नहीं? कल मेरा कंप्लीट करेक्ट सिक्सटी थ्री complete हो रहा है प्रभु की कृपा से। वो माँ के पेट में जन्म लिया, लेकिन दूसरा जन्म लिया पवित्र आत्मा से।
पहले क्रोध के संतान थे, ज्योति को, ज्योति के कामों को चाहते नहीं थे पहले। अभी ज्योति के काम हमको अच्छा लगता है, प्रेयर मीटिंग अच्छा लगता है, स्तुति आराधना करना अच्छा लगता है, सुबह उठकर गिटार लेके गीत लिखना अच्छा लगता है, प्रभु को स्तुति करना अच्छा लगता है, बार बार प्रभु के गीत सुनते रहने से अच्छा लगता है, प्रेम में चलने से अच्छा लगता है, दूसरों को मदद करने से अच्छा लगता है। ये ज्योति का संतान है। गुंडागिरी, हाँ, तोड़फाड़, धमकी, दादागिरी, ये सब पहले हमको अच्छा लगता था, अंधकार की संतान थे। अभी हमको ज्योति के संतान है। काम बुरा नहीं है। अभी आपका काम बुरा है भला है? हम्म, पक्का? <laughs> वेरी गुड। भलाई करना, कभी भी बुराई नहीं करना। वो अंधकार के लोग, उनका डिपार्टमेंट है वो। <laughs> हाँ? बुराई करना उनका काम, उनका डिपार्टमेंट है। हमारा काम है भलाई करना, और भलाई करने वाला कम लोग हैं, इसलिए हम इस काम को हम छोड़े नहीं, निराश न हो जाएं। पौलुस लिखते हैं भलाई काम करके थकना नहीं। थकावट होती है कभी कभी, अरे सब लोग कर रहे हैं, हम भी बेवकूफ़ बन रहे हैं। लेकिन दुनिया का काम बुरे है, इसके कारण दुनिया का दंड भी मिलने वाला, ये समझ लेना। अभी आपको नहीं लगेगा इतना दंड के बारे में, अभी मैं बोलने लगूंगा, डर जाओगे। ऐसे ऐसे वचन है बाइबल में, कभी वचन है, लेकिन अभी वो लास्ट में बोलेंगे। पहले प्रेम का बात करेंगे, प्रेम से खींचेंगे। प्रेम इनकार नहीं करने से वो है, वो भी हम बता देंगे। प्रेम को स्वीकार करो। दुनिया के लोग दंड की योग्य बन रहे हैं इसलिए कि प्रेम को स्वीकार नहीं कर रहे हैं, विश्वास नहीं कर रहे हैं, बुराई काम करते रहते हैं, ज्योति के पास आते नहीं हैं। ज्योति के पास आएगा तभी पता चलेंगे हमारा में क्या फॉल्ट है। एक्सरे लगा के देखेंगे, सीटी स्कैन करेंगे। अभी क्या क्या होते हैं आजकल, हाँ सब होते हैं ना सीटी स्कैन, वो भी ज़्यादा करना नहीं, वो भी बोलते हैं बार बार वो रेस जाएगा शरीर के लिए नुकसान। कोई लोग बार बार चेकिंग करते रहते हैं ज़रूरत से ज़्यादा, क्योंकि वो लोगों को तो, वो लोगों को तो पैसा मिलता है डॉक्टर लोगों को, हाँ ज़्यादा जाने का नहीं। अभी देखो अगर दोनों आंख आपका ठीक लग दिखता है, डॉक्टर बोलेगा आपका कैटरेक्ट करना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा। मेरे को भी, मेरे को पंद्रह साल से बोल रहे हैं। <laughs> जब पचास उम्र था तभी भी मेरे को बोला आपको कैटरेक्ट करनी पड़ेगी। मैं बोला मेरा आंख तो दोनों दिख रहा है, इसके बगैर भी दिखता है वैसे तो, है ना। मैं बोला क्या ज़रूरी है, लोगों को पैसे के लिए कुछ भी कर देते।
सावधानी से रहो। प्रभु का प्रेम आपको बुराई काम नहीं कर। कितने अच्छे पढ़े लिखे लोग हैं, देखो मेडिकल प्रोफेशन में बड़ा पढ़ा लिखे लोग बड़ा लोग हैं। उनके हॉस्पिटल वाला बोलेगा ऐसे ऐसे टेस्टिंग लिखो, ये करना वो करना वो करना फिर ये करना। अंधकार की वश में वो लोग हैं, पैसे की लालच में है, उनके काम बुरे हैं। मिठाई से बात करेंगे आपको लगेगा अरे भलाई सोच रहे हैं। कहीं भी जाएंगे स्कीम है, ये वर्ड स्कीम जो वर्ड है ना, मुझे बहुत अच्छा, बहुत मेरे को तुरंत मेरे अंदर हाँ पवित्र आत्मा वार्निंग दे देते, स्कीम में फंसो मत। कहीं भी जाओगे स्कीम मतलब आपको उल्लू बनाने का ही, आपको कहीं ना कहीं फंसाने का। कोई भी आदमी देखो आपके लिए कोई भलाई करने के कोई संत नहीं बन गए हैं लोग दुनिया वाला, समझ लेना। कोई आपको मददगार वो अपने फायदा के लिए कर रहे हैं, उनके काम बुरे हैं। आगे बढ़ना, क्योंकि हम्म, हम्म,
क्योंकि क्योंकि जो कोई बुराई करता है वह ज्योति से बैर रखता है।
बुराई करता है, हम्म, ज्योति से बाहर रखेगा, ऐसे वचन उसको अच्छा नहीं लगेगा। पवित्रता की बातें बोलेंगे, अरे बेवकूफ ये नहीं चाहिए मुझे, हम बहुत पवित्र हैं, हम बहुत पवित्र हैं, बहुत हम संत हैं, लेकिन बाहर रख रहे हैं। वही तो सबसे बड़ा अशुद्धता है। अशुद्धता में सबसे बड़ा अशुद्धता क्या है? नफरत है। समझ रहे हैं क्या है? नफरत। नफरत एक सबसे बड़ा अशुद्धता है। एक बार मैंने कहा था, हॉस्पिटल में मैं बैठा हुआ था, वहाँ पर बैठा हुआ था, पता नहीं कोई दो लेडीज जा रहे थे वहाँ से, वो वाइट वाइट पहने हुए थे, पता नहीं मैं इधर बैठा था, ऐसे ये लोग <laughs> मुझे भगा रहे हैं, <laughs> मैं तो अपने स्थान पर बैठा हूँ, लेडीज जा रहे, पवित्र लोग जा रहे हैं, तुम निकल जाओ। <laughs> हाँ, कितने देखो अशुद्धता, यही तो अशुद्धता है। दूसरा आदमी को तुच्छ गिन रहे हैं। भाई तुम लेडीज है तो क्या है, हमारा भाई बहन नहीं है, हमारा बच्चे, हमारा बच्चे लोग नहीं है, लेडीज नहीं है, हम कुछ नहीं कर रहे हैं। वैसे वो सोच रहे हैं वो लेडीज कम देख लेंगे, क्या देख लेंगे हम? <laughs> हाँ? महाराज वो लोग, क्या महाराज है, हम अपने जगह में बैठे हैं, निकला निकला निकला। मैं समझा रहा हूँ, देखो दुनिया की आत्मा है यही, यही तो बड़ा अशुद्धता है। वो सोच रहे बहुत हम पवित्र है, ये तो अशुद्ध आदमी है।
अनटचेबल अभी भी हमारा देश में है, मालूम है। यही तो सबसे बड़ा अशुद्धता है। ज्योति को बाहर रखते हैं। मैं समझ लिया, मेरे अंदर पवित्र आत्मा का देख करके उनके अंदर दुष्ट आत्मा हाँ नफरत है, कर रहा है। प्रेम नहीं है ये, ये पवित्रता नहीं है। पवित्रता केवल वाइट वाइट पहनने से नहीं है। पवित्रता केवल नंगा पैर जाने से नहीं है। कितने लोग हमारा रोड पर जाते हैं, हमारा घर के पास में लेडीज लोग कितने जवान अच्छे अच्छे परिवार वाले बच्चे लोग संत बन करके घूमते रहते हैं। बेचारा मालूम नहीं, ये सारे वचन मालूम नहीं। यीशु मसीह के द्वारा ही उद्धार मिलता है। ज्योति के संतान बनना, ज्योति को बाहर करते हैं, ज्योति के पास आते नहीं। आगे बढ़ना, काम बुरे हैं, हम्म। ज्योति से बाहर रखते हैं।
और और ज्योति के निकट नहीं आता।
आगे ज्योति का निकट नहीं आता। बोलते हमको मालूम है सब, हम बहुत, हमें खुद भगवान महाराज हैं, बहुत संत हैं, आते नहीं। आगे हम्म हम्म
ऐसा न हो कि उसके कामों पर दोष लगाया जाए।
दोष लगा, देखो लाइट लगा देंगे, पता चल जाएगा। आज लाइट लगाने दो प्रभु, आपके लाइट मुझ में लगने दो, मेरे काम पता चलने दो। छुपाने से बीमारी बढ़ेगा, छुपाने से पाप बढ़ेगा, छुप के रहने से कहीं छुपके चुपके चुपके हम, शैतान हमको चुपके चुपके चोरी का रोटी खिलाएगा, खाना नहीं। शैतान को भगाना है। अंधेरा में काम बनेगा नहीं, अंधेरा में जीवन बर्बाद होगी। शैतान के वश में रहना नहीं। हम ज्योति के संतान हैं, ज्योति को हम प्रेम करते हैं, ज्योति में रहते हैं, ज्योति में चलते हैं, ज्योति के राज्य में हम पहुंचने वाले हैं। मालूम है जो राज्य में हम जाने वाले हैं वो राज्य में पूरा वहाँ पर नाइट नहीं है। <laughs> बाइबल में लिखा है क्या है वहाँ पर? हाँ, क्या बोलते हैं, रात नहीं है, रात नहीं है वहाँ। दिन रात यहाँ पर होता है, वहाँ रात नहीं, क्योंकि अंधेरा ही नहीं है। ज्योति ज्योति है, परमेश्वर ही ज्योति बन के रहेगा। उस राज्य के लिए जाने वाले मेरे ज्योति के संतान, अपने आप को इस वचन से स्थिर करो। मैं विश्वास कर रहा हूँ मेरे ऊपर दंड की आज्ञा नहीं है। काफ़ी सारे वचन हैं और आगे बढ़ेंगे। अ, रोमियो का किताब आठ का एक, जब हम विश्वास करते हैं हमारे ऊपर दंड की आज्ञा नहीं है, हम मृत्यु से पार होकर जीवन में आ गए हैं। हाँ, रोमन्स का एट वन वचन पर।
अतः अतः अब जो मसीह यीशु में है उन पर दंड की आज्ञा नहीं।
हम्म, मसीह यीशु में है, उन पर नहीं है।
सच्चाई पर चलेंगे, ज्योति पर चलेंगे, उनके ऊपर दंड की आज्ञा नहीं है उनके ऊपर। क्योंकि आगे आगे बढ़ना, क्योंकि हम्म
क्योंकि वे शरीर के अनुसार नहीं वरन आत्मा के अनुसार चलते हैं।
हाँ हाँ देखो इफिसियों दो में बोलते थे ना, वो लोग शारीरिक अनुसार है, संसार के अनुसार है, शैतान के अनुसार है, स्वभाव अपने स्वभाव के अनुसार है, वो लोग सबके सब ऐसे ही है, क्रोध के संतान है। लेकिन यहाँ पर बोल रहे हैं हम शारीरिक अनुसार नहीं है, किसके अनुसार है? आत्मा के अनुसार चलते हैं। किससे चलते हैं मेरे बच्चा लोग? आत्मा के अनुसार चलना मतलब पवित्र आत्मा जो बोलेगा वो ही करना है। आत्मा के अनुसार चलना मीन्स मतलब क्या? अनुसरण बोलते ना, अनुसरण करो, उसके पीछे पीछे चलना, पवित्र आत्मा के अनुसार चलो। आगे, क्योंकि, क्योंकि
क्योंकि जीवन की आत्मा की व्यवस्था ने मसीह यीशु में मुझे पाप की और मृत्यु की व्यवस्था से स्वतंत्र कर दिया।
हम्म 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 अभी दूसरा नियम हमारे में चल रहा है, आत्मा के नियम, पवित्रता के नियम, प्रेम का नियम। वो नियम मुझे उस गंदा नियम से छुड़ाता है। हाँ, वो एक नियम कार्य कर रहा है। कोई भी चीज़ पृथ्वी के नीचे गिर जाता है, लेकिन पक्षी उड़ता, उड़ता है अपने ताकत से। वैसे विश्वासी गिरेगा नहीं। भले विश्वासी को भी नीचे खींचने के लिए संसार की ताकत, दुष्टता की ताकत, लोगों की शारीरिक अभिलाष नीचे खींचने के लिए कार्य कर रहा है। शरीर नीचे खींच रहा है, आत्मा आपको ऊपर लेके जा रहा है। पक्षी कैसे ऊपर जा रहा है? उसका पंख से, आपके पास पंख है, मालूम है, दो पंख है, मेन पंख एक विश्वासी के लिए। एक सेवक हमको सिखाए थे नया नया में, प्रार्थना और बाइबल पढ़ना। क्या क्या है? प्रार्थना करना, बाइबल पढ़ना, प्रार्थना करना, बाइबल पढ़ना, प्रार्थना करना, बाइबल। दो पंख जैसे आत्मिक जीवन में कितने भी उम्र हो जाएगा। अभी एक नया नियम है हमारे पास छोटा से, किसी को हम देते हैं, लोग बोलते हैं पढ़ लिया। क्या कर लिया? क्या पढ़ लिया? पैंतालीस साल से हम पढ़ रहे हैं, अभी भी हम पढ़ते जा रहे हैं। ये ऐसे कि कहानी वाला किताब नहीं है। दो पंख से उड़ते रहना, आत्मिक मंडल में रहना है तो प्रार्थना को कम खत्म नहीं, कम नहीं करना, वचन को पढ़ लिया मैं जान लिया नहीं सोचना, दोनों पंख से उड़ते रहना। आत्मिक मंडल में रहेंगे, आत्मा के नियम कार्य करेगा, पाप की ताकत आपके ऊपर प्रभुता नहीं होगी। आत्मिका आत, आत्मा की ताकत आपको संभालेगा, आत्मा का नियम कार्य करेगा, शारीरिक अनुसार नहीं आत्मा के अनुसार चलेंगे, आपके ऊपर दंड की आज्ञा नहीं है।
काफी वचन है। एक थिस्सलुनीके में बोल रहे हैं पाँच नौ में, परमेश्वर ने हमें क्रोध के लिए नहीं परंतु इसलिए ठहराया। पढ़ना वन थिस्सलुनीकियंस फाइव नाइन। हम्म हम्म
क्योंकि परमेश्वर ने हमें क्रोध के लिए नहीं,
हम्म क्रोध के लिए नहीं, हम्म
परंतु इसलिए ठहराया है कि
इसलिए ठहरा है कि हम्म
हम अपने प्रभु यीशु मसीह के द्वारा उद्धार प्राप्त करें।
हम्म उद्धार प्राप्त करना, बच जाना, आने वाला क्रोध से बचना, हमें दंड नहीं मिलना। दुनिया को दंड मिलने वाले, दुनिया में रहोगे दंड पाओगे, दुनिया से अलग रहना, पापों में नहीं रहना, अंधेरे में नहीं रहना, ज्योति के संतान बन के रहना, प्रेम में रहना। परमेश्वर हमें क्रोध के लिए नहीं बुलाया, इसलिए चर्च नहीं आए। चर्च क्यों आए? हाँ, क्रोध से बच जाने के लिए, अनुग्रह के संतान बनने के लिए, उद्धार पाने के लिए आए हैं। परमेश्वर ने हमें क्रोध के लिए नहीं। रोमियो का पाँच नौ पढ़ना, प्रभु का प्रेम के बारे में वर्णन कर रहे हैं, वहाँ पर वो भी बता रहे हैं हमारा अंदर, हमारा ऊपर दंड की आज्ञा नहीं है।
अतः
रोमन्स हम्म, हम्म,
अतः जबकि हम अब उसके लहू के कारण धर्मी ठहरे,
धर्मी ठहरे, हम्म,
तो उसके द्वारा परमेश्वर के क्रोध से क्यों न बचेंगे।
क्यों न बचेंगे? अश्योरेंस दे रहे हैं, मतलब बोल रहे उस सैल्वेशन में बने रहो, उस उद्धार के अनुभव में बने रहो, उसको छोड़ छाड़ कर नहीं जाना, कलीसिया छोड़ छाड़ कर नहीं जाना, प्रभु के मार्ग छोड़ कर नहीं जाना, इसमें बने रहो। जब उसके लहू से धर्मी ठहराए गए, नया जन्म पा लिए, सेंध में धर्मी ठहराए गए, आने वाला क्रोध से क्यों नहीं बचेंगे? बचेंगे कि नहीं? श्योर है कि नहीं? श्योर है, श्योर। तो यही अश्योरेंस हमारे लिए कैसे आता है? हम प्रभु से हमेशा दया मांगना चाहिए, प्रभु मुझे मदद करो, मैं तेरे राह पर चलते रहूँ, उद्धार को संभालते रहूँ, अनुग्रह में बने रहूँ, तेरे साथ जुड़े रहूँ, तेरे बच्चे लोगों के साथ जुड़े रहूँ, मुझे मदद कीजिए। कभी भी भरमाए न जाए, कभी भी भटक न जाए, ऐसा हम रहेंगे ज़रूर हमारा मन हमें कहीं भी गलती हो तो भी पता देगा, पवित्र आत्मा बता देगा, आपको मदद करेगा। आपके लिए क्रोध नहीं है, आने वाला क्रोध से बच जाओ। यूहन्ना के द्वारा प्रचार किए गए थे, वो लोगों को बोला गया तुम लोग ऐसे ऐसे कर रहे हो, कैसे बचोगे? पैसा दे के नहीं बचेगा। मालूम है नीति वचन ग्यारह का चार पढ़िए, क्रोध का दिन में पैसा नहीं बचाएगा।
परमेश्वर का अनुग्रह बचाएगा। नीति वचन ग्यारह का चार।
कोप कोप के दिन धन से तो कुछ लाभ नहीं होता,
हम्म दिन में हम्म धन से देखो, धन से दूसरे लाभ होते हैं, लेकिन क्रोध का दिन में मतलब जब परमेश्वर के दंड आने वाले हैं उस दिन में पैसा से नहीं बचने वाले हैं। आगे
परंतु धर्म मृत्यु से भी बचाता है।
धर्म से बच जाएँगे, धार्मिकता से बच जाएँगे। परमेश्वर की धार्मिकता अपने लिए वही कमाओ, अपने बच्चों के लिए धार्मिकता कमाओ, वचन कमाओ, ज्ञान कमाओ, प्रेम कमाओ, पवित्रता कमाओ, वही बचाएगा। हाँ, यीशु मसीह के द्वारा मिलने वाला धार्मिकता को कमाओ, वही क्रोध के दिन में बचाएगा आपको। परमेश्वर बचाना चाहते हैं, बचाने के लिए आपको बुलाया। कलीसिया में आए हो, अभी आप कलीसिया में रहो, पवित्रता में रहो, प्रेम में रहो, आने वाला क्रोध से बच जाओगे। आइए हम प्रार्थना करेंगे। स्वर्गीय पिता, सब लोग प्रार्थना करते रहो, प्रभु मुझे आपके पवित्र मार्ग पर ज- चलने दीजिए। प्रभु प्रार्थना करो, प्रभु मुझे पवित्र करो, मुझे शुद्ध करो। सब लोग प्रार्थना करो, तेरे लहू से मैं धर्मी ठहरा कर क्रोध से बच जाऊँगा। विश्वास करने वाले आने वाले कोप से बच जाएगा। धन दौलत जरूर काम आता है, दुनिया में ज़रूरत पड़ता है, लेकिन परमेश्वर के प्रकोप दुनिया पर आएगा। पहले से धर्मी लोग नहीं है, पहले से प्रभु के पास आए नहीं है, उनके ऊपर पहले से क्रोध आया हुआ है। दुनिया में ज्योति आने के बाद भी, प्रभु का वचन आने के बाद भी, यीशु मसीह आने के बाद भी लोग उसको स्वीकार नहीं करते हैं, इसलिए दंड पाते हैं। पापों को मानकर अंगीकार करके स्वीकार करेगा, उन पर, उनके पर दया की जाएगी। प्रभु मुझ पर दया करो, मुझ पर दया करो, प्रार्थना करो। प्रभु मैं मानता हूँ आपके द्वारा मिलने वाला उस धार्मिकता को पाता। अभी मैं क्रोध के संतान नहीं हूँ, अभी मैं अनुग्रह का संतान। मेरे ऊपर अनुग्रह पर अनुग्रह जिलाया गया, जिलाया हुआ मैं पापों में था जो मरा मसीह में जिलाकर स्वर्गीय स्थान में बैठाया। जान मेरा परमेश्वर में मसीह के साथ अच्छी जाहिर होगा जब मसीह महिमा में आएगा। मसीह को मुझमें रखा है, महिमा की आशा है, महिमा पर महिमा मैं पाते रहूँगा। इस ढंग से गीत गावो, अनुग्रह पर अनुग्रह, महिमा पर महिमा, और भी प्रेम, और भी पवित्रता, और भी शुद्धता, और भी सामर्थ। आगे बढ़ेगा, आगे बढ़ो जवान। और ये हम प्रार्थना करेंगे, कोई भी एक प्रार्थना करेंगे।
ஹalleluya. ஸ்தோத்திரம் ஆண்டவரே, ஸ்தோத்திரம் அப்பா. ஹalleluya. நம்பிக்கை நம்பிக்கை. ஆமென். தேவனே உம்மை ஸ்தோத்திரிக்கிறோம். ஹalleluya. நன்றி செலுத்துகிறோம் அப்பா, ஸ்தோத்திரம். ஹalleluya, ஸ்தோத்திரம். எங்களை உயிர்ப்பிச்சிங்க ஆண்டவரே, நன்றி ஆண்டவரே, ஸ்தோத்திரம் ஸ்தோத்திரம் ஆண்டவரே, ஸ்தோத்திரம். ஹalleluya, ஸ்தோத்திரம் ஸ்தோத்திரம் ஆண்டவரே, ஸ்தோத்திரம். உதவி செய்யுங்க ஆண்டவரே, அந்த அன்பில் நிலைத்திருக்க உதவி செய் உதவி செய்யுங்க ஆண்டவரே, உதவி செய்யுங்கப்பா. ஆமென். நீங்க ஆண்டவரே, ஸ்தோத்திரம் ஆண்டவரே. உம்முடைய கரத்திலே கொடுக்கிறோம். வர பர பர பர, துரக்க, பர பர பர. காத்துக்கொள்ளும் ஆண்டவரே, ஒருவரை காத்து பாதுகாத்து கொள்ளுங்க ஆண்டவரே. ஹalleluya. உம்மை விட்டு பிரிய ஆமென். ஹalleluya. நாங்கள் ஜெயம் எடுக்கணும் ஆண்டவரே, ஜெயம் எடுக்கணும் ஆண்டவர். ஸ்தோத்திரம் ஆண்டவரே, இருக்கிறீங்க அப்பா, ஸ்தோத்திரம். பார்க்க உதவி செய்யுங்க ஆண்டவரே, செய்யுங்கப்பா, ஸ்தோத்திரம். என்று மாறாதவராக இருக்கிறீங்க ஆண்டவரே, ஸ்தோத்திரம். இருக்கிற ஹalleluya, ஸ்தோத்திரம் ஸ்தோத்திரம் ஸ்தோத்திரம். உதவி செய்யுங்கப்பா, உதவி செய்யுங்க ஆண்டவரே, ஸ்தோத்திரம். கரத்திலே கொடுக்கிறோம் ஆண்டவரே, எல்லாம் கே செலுத்துகிறோம். இயேசுவின் நாமத்தில் ஜெபிக்கிறோம் நல்ல आमीन. हमारा पिता परमेश्वर का प्रेम, पुत्र यीशु मसीह का अनुग्रह है, पवित्र आत्मा का संगति हम सबके साथ हमेशा बना रहे हैं। आमीन।